हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोगों के लिए मैं आज एक फिर से न्यू वीडियो लेके आ रहा हूं, जिस वीडियो का नाम है Cc village internship तीसरा दिन का टास्क और किस तरह से इसको आप लोग को पूरा करना है उसके विषय में जानना और उस आंसर प्रश्न उत्तर को लिखना। अगर आप लोग अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे। आज का तीसरा टास्क का क्वेश्चन है कि प्रतिभागी को ग्राम संगठन वीओ की निर्धारित की गई बैठक में भाग लेंगे, उनके गठन एवं कार्यकलाप को समझकर उनके लिए अगले छः महीने के बैठक की कार्यावली कार्यावली तैयार करना है। जो आपको कार्यावली होता है उस ग्राम संगठन का छः महीने में आगे आपको क्या क्या काम करना है उस चीज़ को आपको तैयार करना है। तो सबसे पहले वीओ का नाम, गठन तिथि वीओ का, सदस्यों की संख्या वीओ में कितना है, दस एस जी, बारह एस जी, पंद्रह एस जी मिलाकर एक ग्राम संगठन जो बनता है उसमें कितना दीदी है उसकी जानकारी, बैंक शाखा और खाता संख्या ग्राम संगठन का देना है, समूह के पदाधिकारी का नाम, मतलब ग्राम संगठन में जो पदाधिकारी होता है वह होता है अध्यक्ष, सचिव और कोषाध्यक्ष, तीन गो का नाम देना है। बैंक में कैश, ग्राम संगठन के पासबुक से बैंक में कैश देखना है वहाँ पे कितना है आज के डेट में, और यहाँ पे यूनिक आईडी डाल देना है। पास के नगद, जो मीटिंग होता है उसके पास में कितना नगद शेष राशि बचा हुआ है वह लिखना है। साथ ही साथ यहाँ आप देख रहे हैं अगले छः महीने की मीटिंग की कार्यसूची। आप इस अभी जो ज्वाइनिंग मतलब जो आप इंटर्नशिप के दौरान है, इससे आप अगले छः महीना तक में क्या क्या करेंगे उस वीओ के कार्य में, और पहला महीना में आपको क्या काम दे, दिया जा रहा है उस चीज़ को जानना है। तो मैं चलिए आप लोग को पाँच से लेकर छः महीना, पहला महीना से लेकर छः महीना तक का जो वर्क बनाया हूँ उसके विषय में आप लोग देखें और इस वीडियो को अंत तक देखते रहे। बीच में कट करते हैं तो आप लोग को पूरी जानकारी नहीं मिल पाएगा। तो सबसे पहले देख रहे हैं थ्री डे का टास्क आप लोग को वीओ ग्राम संगठन अगले छः महीना के कार्यसूची। पहला महीना है, अगर आपको किसी वीओ के अंतर्गत दे दिया जाए तो आप क्या कीजिएगा। तो अगर आप जीविका को ज्वाइन करते हैं तो आपको किसी नया वीओ में भेज दिया जाता है, तब आपका काम है ग्राम संगठन के मीटिंग के बारे में जानना और उस, उसके रूल को समझना और पिछले छूटे कार्य को शुरुआत करवाना और सीएम के बारे में जानना, सीएम सही समय से मीटिंग करवाता है या नहीं, बुक कीपर के बारे में जानना कि बुक कीपर अपना मीटिंग ग्राम संगठन का सही समय से करवाते हैं या कि नहीं, उसके बारे में जानना और उस चीज़ को आपको बताना। इसमें आप अपने से भी ऐड कर सकते हैं। दूसरा महीना का वर्क है, दूसरा महीना का काम के बारे में जानना। जिस ग्राम संगठन में आप जाते हैं उस ग्राम संगठन के अंतर्गत कितने एसएजी है और जो एसएजी इस ग्राम संगठन में जुड़ा है जुड़ा है, क्या वह प्रत्येक माह वीओ के मीटिंग में आते हैं या नहीं आते हैं, इसके बारे में जानना। उस चीज़ को आपको पता लगाना है कि इस ग्राम संगठन के अंतर्गत 10 या 12 एसएचजी है और 12 एसएचजी का दीदी जो होता है, अध्यक्ष सचिव जो कोषाध्यक्ष जो ग्राम संगठन के मीटिंग में आते हैं वो आते हैं या कि नहीं आते हैं, इसके बारे में जानना। तीसरा काम है आप लोगों का कि तीसरा महीना का काम क्या है। जिस ग्राम संगठन के मीटिंग में आप जाते हैं उस ग्राम संगठन में जितने समूह है उसके ऊपर ग्राम संगठन का कौन-कौन सा ऋण है उसको पता लगाना और उस सभी समूह को सूचना देना है कि प्रत्येक माह आकर ग्राम संगठन ऋण जमा करे। ग्राम संगठन का जो ऋण है आपके पास वह प्रत्येक माह आपके जमा करे, लेकिन आपको वह ग्राम संगठन में जो बुक ऑफ रिकॉर्ड होता है उसमें लिखा होगा कि किस किस समूह पे इतना ऋण बाकी है, ये कौन कौन सा फंड का ऋण लिया गया है, सारा मेंटेनेंस रिकॉर्ड आपको ग्राम संगठन के अंतर से मिलेगा। चौथा महीना का वर्क एक्सपीरियंस आपको कहा जा रहा है। चौथा महीना में चौथा महीना का काम क्या है, जिस ग्राम संगठन के मीटिंग में आप जाते हैं उस वीओ के अंतर्गत जो बुक ऑफ रिकॉर्ड है वह सही से लिखा जाता है या नहीं। अगर सही से नहीं लिखा जाता है तो आपका काम है उस बुककीपर से लिखवाना। तो चौथा काम है जहाँ पे आप जिस वीओ के अंतर्गत आपको दिया गया उस वीओ के अंतर्गत जो बुक ऑफ रिकॉर्ड होता है, मिनट बुक, कार्यवाही पुस्तिका, उसके बाद आपको कैश बुक, लेजर बुक, तो इस सारा पुस्तिका को आपको लिखा जाता है कि वहाँ पे लागू है या कि नहीं है। उसको लागू करवाना नहीं लिखा जाता है तो आपको वहाँ बुककीपर के द्वारा लिखवाना है, यही आपका काम है। पांचवा काम है आपका कि पांचवा महीना का क्या वर्क है आपका। आप जिस ग्राम संगठन के मीटिंग में जाते हैं वहां आपको पता लगाना है कि बिहार जीविकोपार्जन के अंतर्गत बिहार सरकार की ओर से यह जीविका परियोजना चलाया गया है, उसके अंतर्गत जो फंड दिया जाता है उसमें कौन सा फंड इस ग्राम संगठन में आया है या नहीं आया है, जैसे CIF, FSF, food security fund, तो HRF health risk fund, RF revolving fund जो एसएचजी को दिया जाता है, यह फंड का पैसा आया है या नहीं आया है यह पता लगाना है। अगर नहीं आया है तो उस पीरियड में आप क्या कीजिएगा, तो छठवां महीना के ऑप्शन में आप देख ले आपको क्या करना है। छठवां महीना, छठा महीना का काम है जिस ग्राम संगठन में यह फंड आया है उसको सीआईएफ मूलधन प्लस ब्याज वापसी करवाना है। जैसे जिस ग्राम संगठन में ये सब फंड आ चुका है उसको आपको सीएलएफ को वापसी करवाना है ब्याज के रूप में और मूलधन के रूप में, जो उसका ब्याज और जो मूलधन बनता है वापसी नियोजन किस्त बाय अनुसार। और जिस ग्राम संगठन ने यह फंड का रुपया नहीं आया है जिस ग्राम संगठन में, तो ग्राम संगठन से सीएलएफ के नाम आवेदन देना है।
जैसे C I F, F S F, H R F, R F fund का रुपया नहीं आया है तो उस ग्राम संगठन का एक आवेदन प्रति बना के और उस सी एल एफ के नाम से आवेदन लिखिए और उस पर मोहर मारिए और उस पर सिग्नेचर अध्यक्ष कोषाध्यक्ष करके सी एल एफ के नाम दीजिए कि मेरे ग्राम संगठन के अंतर्गत इतना एस एच जी है और सी I F का रुपया और एफ एस एफ का रुपया, एच आर एफ का रुपया और आर एफ का रुपया इतना इतना फंड मेरे ग्राम संगठन में नहीं आया है। तो यह काम सी एल एफ करेगा। क्योंकि आप लोग जानते हैं मेरे दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए सभी सवाल का जवाब लेके अपडेट रहता हूं। अगर आप लोग अपडेट रहे कि कोई भी इन्फॉर्मेशन मिलता है वह क्या-क्या आप लिखें उसको सेंड करें। और एक बात, जो अगला क्वेश्चन मिलेगा आज के ही डेट में जो अपडेट होगा वीडियो कल के लिए वह तो बनेगा, लेकिन आज एक दूसरा वीडियो मिलेगा, वह वीडियो में आप लोग को जानकारी मिल जाएगा कि वह किस लेवल का वीडियो है। क्योंकि आप लोग जान रहे हैं इसमें मेरे हिसाब से जितना हमको जानकारी था मैं तो उतना ही लिख पाया, लेकिन अगर हमसे भी आप लोग बेहतर जानते होंगे तो आप लोग भी इस विषय में, ग्राम संगठन के विषय में जोड़िए और क्या-क्या पॉइंट बनता है आप लोग भी लिखिए, क्योंकि आप लोगों की सेवा में हम सदा लगे रहते हैं और यह मेरा कर्तव्य है कि आप लोगों के पास सही समय से सही क्वेश्चन प्रश्न उत्तर आप लोगों तक पहुंच सके। यही मेरा एक बेहतरीन जानकारी आप लोगों के लिए है। हम्म, अब जीविका बिहार में कब शुरुआत हुआ? 2 अक्टूबर 2007 को बिहार जीविका शुरुआत किया गया। कितने जिला में किया गया है? सारे फंड अगर आप इसमें भी जोड़ सकते हैं तो जोड़ सकते हैं, और आप अपने मन से भी अधीरी अतिरिक्त जानकारी आपके पास है तो आप भी जोड़ सकते हैं। अपने सीनियर पदाधिकारी एवं आपके जो दोस्त यार है उनसे भी लिख कर आप जोड़ सकते हैं इसमें, क्योंकि आप लोगों के पास एक काफ़ी सुनहरा अवसर है इस Bihar Jeevika Cc community coordinator join करने का। या आप लोग अगर मौका खो देते हैं तो फिर आप लोगों के पास दोबारा मौका नहीं मिलेगा। बिहार जीविका अब एक बहुत ही बड़ी जो संस्था के रूप में जाने माने लगे हैं और बिहार सरकार इसको काफ़ी फैसिलिटी भी दे रखी है और ये तीन वर्ष के कॉन्ट्रैक्ट विशेष पे आप लोगों को किया जाएगा। यह काफ़ी बेहतरीन और मूल रूप से आप लोगों को है। जीविका बिहार सरकार का एक उन्मूलन परियोजना है। इसके अंतर्गत आप जितनी भी योजनाओं को भी जोड़ सकें वह भी आप जोड़ सकते हैं कि सरकार का ये ये योजना इसमें जोड़ना चाहते हैं। मनरेगा हो गया, जो भी योजना मलबरी हो गया, ये सब अपने व्यू में लागू करवाना चाहते हैं तो वह भी आप इसको ऐड कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी जानकारी है। एग्रीकल्चर से संबंधित कृषि विभाग से मेरे ग्राम संगठन के अंतर्गत ये काम होना चाहिए।
तो ये काम होना चाहिए, इस काम के लिए भी आपको उसमें ऐड करना है। और कम्युनिटी कोऑर्डिनेटर किचन गार्डन के बारे में ही बताना है कि ये काम अपने वीओ में अंतर्गत करेंगे ताकि हमारे ग्राम संगठन के अंतर्गत जितनी भी दीदी है सभी को यह फ़ायदा मिल सके और इस ग्राम संगठन के अंतर्गत उसको लाभ मिल सके। यह काफ़ी विशेष और बेहतरीन जानकारी है आप लोगों के लिए मेरे दोस्तों। देखते रहे, जब तक आप लोग इस चैनल के माध्यम से देखते हैं तब तक मैं आप लोगों के सहयोग में सदा सेवा करता रहूँगा। देखते रहिए इस वीडियो को। अगर मेरा यह छोटा सा अपडेट वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। और अंत में एक मुख्य बात, आप लोग को जीविका के अंतर्गत किसी भी जानकारी चाहिए तो मेरे वेबसाइट का लिंक दिया गया है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहां पे जाके आप लोग क्लिक करें। W W dot Harishankar Kumar dot in इस वेबसाइट के नाम से भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। जीविका का जो भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन, इंटरव्यू, सारा क्वेश्चन सभी पद के लिए मिलेगा। और जीके जीएस करंट अफेयर जो भी पूछना है सारा क्वेश्चन उस वेबसाइट पे डाला गया है। और साथ ही साथ मेरे फेसबुक पेज पे अगर पहली बार है तो वहाँ पे आप लोग फॉलो कर ले और लाइक कर दे। और एक फ्रेंड का चैनल है टेक्निकल एस के नाम से, उसको भी आप लोग सब्सक्राइब कर दे। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।